नमस्कार, हमारी इस खास पेशकश में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं सुमित चौधरी। याद कीजिए गुजरात विधानसभा का वो दृश्य जब मोदी उनके विरोधी और किसी जमाने में उनके दोस्त शंकर सिंह वाघेला की तारीफ करते हैं और बताते हैं कि कैसे दोनों एक मोटरसाइकिल पर घूमा करते थे। दरअसल हम इस बात का जिक्र इसलिए कर रहे हैं जिससे आपको बता सकें कि मोदी के लिए उनके दोस्तों की कितनी अहमियत है। अब मोदी देश के प्रधानमंत्री बन गए हैं तो वो अपनी इसी खासियत के चलते अपने पड़ोसियों को साधने में लगे हैं। वो कहते हैं ना कि हर फ्रेंड जरूरी होता है। मोदी की पहले भूटान और अब नेपाल यात्रा के बाद कयास तो कई लगाए गए, लेकिन इन तमाम कयासों में एक कयास ये भी है कि मोदी अपनी इस यात्रा से चीन को मैसेज देना चाहते हैं। तो सवाल यह है कि क्या न, Narendra Modi ने नेपाल के जरिए चीन को यह मैसेज दे दिया है या कि बस करो अब बहुत हुआ। सवाल यह भी है कि चीन ने Bharat के प्रधानमंत्री की इस पूरी यात्रा को किस तरीके से लिया है। इसी पर हम चर्चा करेंगे, लेकिन सबसे पहले एक रिपोर्ट। नेपाल में कैसे छा गए मोदी? चालबाज चीन को कैसे पछाड़ा? मोदी की नेपाल यात्रा कितनी कामयाब? पिछले दो दशकों से चीन ने खामोशी से लेकिन पूरी तैयारी के साथ नेपाल में अपना असर बढ़ाया है। चीन ने पड़ोसी देशों में पैसे से मदद नहीं की, बल्कि इन देशों में बुनियादी ढांचा बनाने का बीड़ा उठाया। चीन ने नेपाल में सड़कें, पुल, बंदरगाह और हवाई अड्डों के कई प्रोजेक्ट पूरे किए, जिसके कारण पिछले काफी समय में नेपाल साफ तौर पर चीन के प्रभाव में आ गया है और Bharat का असर नेपाल में थोड़ा कम हुआ है। पिछली सरकार का नेपाल को तरजीह न देने के कारण ही चीन ने इसका फायदा उठाया, लेकिन अब पीएम Narendra Modi अपने पड़ोसी देशों में Bharat के असर को बहाल करने में पूरी जी जान से लग गए हैं। इसका अंदाजा उनके शपथ ग्रहण समारोह में शार्क देशों के प्रतिनिधियों को बुलाने से साफ हो जाता है। पहले भूटान की यात्रा और अब अपनी नेपाल यात्रा के दौरान मोदी ने अपने भाषण में दोनों देशों के रिश्ते को बढ़ाने के लिए कहा है। मोदी ने यह भी कहा कि सीमा दोनों देशों के बीच एक बांध की तरह होनी चाहिए, बाधा की तरह नहीं। नेपाल में कैसे छाए मोदी? नेपाल को हिट करने के लिए मोदी ने हिट शब्द दिया, जिसमें H for highways, I for highways information technology, T for transmission lines. दस हजार करोड़ नेपाली रुपए की मदद का ऐलान भी किया। Bharat में स्कॉलरशिप पाने वाले नेपाली छात्रों की संख्या में बढ़ोतरी की बात कही।
नेपाल और इंडिया के बीच आईएसडी रेट्स कम करने के लिए मोबाइल सर्विस प्रोवाइडर से बात करने की बात कही है। स्वास्थ्य और शिक्षा के मामले में सार्क देशों की मदद के लिए सार्क सैटेलाइट छोड़ने का फैसला। नेपाल में पांच गुना ज्यादा बिजली बनाने के लिए परियोजना में निवेश। नेपाल को हर्बल दवाओं का बड़ा निर्यातक बनाने में मदद। दो दिन के लिए नेपाल पहुंचे प्रधानमंत्री Narendra Modi के विकास के इन वादों के जरिए मोदी साफ तौर पर नेपाल में चीन के बढ़ते दखल को कम करना चाहते हैं।
पीएम Narendra Modi का पड़ोसी देश नेपाल के लिए लिया गया बड़ा फैसले से साफ जाहिर हो जाता है कि मोदी अब पड़ोसी देशों में चालबाज चीन की बढ़ती भूमिका को कम करना चाहते हैं, जिससे साफ जाहिर हो जाएगा कि Bharat एशिया ही नहीं विश्व में भी बड़ी और अहम भूमिका में होगा। कैमरा पर्सन रोहित के साथ मैं मोहित शर्मा, सुदर्शन न्यूज़।
तो सवाल यही है कि Bharat Bharat की तरफ से नेपाल के जरिए चीन को क्या मैसेज किया है Narendra Modi, जो मैसेज चीन को देना चाहते थे उसे देने में कामयाब हो पाए हैं या नहीं, इसी मसले पर चर्चा करने के लिए मेरे साथ कुछ खास मेहमान मौजूद हैं, उनका परिचय आपसे करा देते हैं। ब्रिगेडियर रिटायर अमित कपूर साहब हैं, डिफेंस एक्सपर्ट के तौर पर हमारे साथ जुड़े हुए हैं। अशोक गोयल साहब BJP की तरफ से और साथ ही साथ मनोहर मनोज वरिष्ठ पत्रकार मेरे साथ हैं। ब्रिगेडियर साहब, आपके पास आना चाहता हूं। ये पूरी जो यात्रा देखिए, आपने भाषण भी सुना संसद में किस तरीके से Narendra Modi ने दिया, मैसेज देने की बात की जा रही है, चीन को एक मैसेज पहुंचाने की बात की जा रही है कि नेपाल जो सत्रह सालों तक उपेक्षित रहा Bharat की तरफ से, अब Narendra Modi उस गहराई जो आई है उसे पाटने में कामयाब हो पाए हैं।
पहले मैं ये बताना चाहता हूँ कि एक थियरी ऑफ वॉइड्स होती है, जहाँ पर भी रिक्त स्थान होता है उसको कोई ना कोई आकर उसको उसको उसकी आपूर्ति कर देता है।
हम्म हम्म
इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से यहाँ वहाँ से हमारी कुछ मुश्किलातें थी, प्रॉब्लम थी, लेकिन इनको इन्होंने बैक बर्नर पे डाल दिया और उसकी वजह से जो जो नेपाल है वो ड्रिफ्ट कर गया।
हम्म
और उन्होंने पहले भी वो माओवादी तो चौवन से ये लोग एक्टिव थे और 2008 के अंदर इन्होंने सत्ता भी संभाली और थोड़े थोड़े समय के बाद ही उनकी सत्ता चली गई।
हम्म हम्म
तो उन्होंने माओवादी तरीके से भी वहाँ पर प्रवेश करने की कोशिश की और उसके बाद में उन्होंने काफ़ी जब देखा कि वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, एक का, काफ़ी रोड्स नहीं हैं और डैम्स नहीं हैं, तो उन्होंने ये सब चीज़ों के अंदर उसमें जैसे हमने हम आइडिया देते थे वो उसके अंदर एंट्री मार देते थे।
हम्म
चाइना का इम्प्लीमेंट वो हमेशा इम्प्लीमेंट कर देते थे।
बिल्कुल इम्प्लीमेंट किया है उन्होंने, बिल्कुल। हम्म
अभी भी जो सबसे बड़ा वहाँ पर हाइड्रल पावर प्रोजेक्ट है 1.6 बिलियन डॉलर का, वो वो चाइना उसको इम्प्लीमेंट कर रहा है।
हम्म
चाइना रोड्स एंड और इंफ्रास्ट्रक्चर बना रहा है जो कि यहाँ से इनके काठमांडू से तिब्बत बॉर्डर तक इकहत्तर मील की जो सड़क है उसको सिक्स लेन बनाया जा रहा है।
हम्म।
उनकी तरफ से तो ऑलरेडी तिब्बत में बनी हुई है।
बिल्कुल।
तो उस उस तरीके से वहाँ पर जो जो ट्रेड के ज़रिए यहाँ पे उन, इन्होंने अपनी एंट्री करनी है।
हम्म। हम्म।
और वो चाइनीज़ तो आगे का सोचते हैं, बहुत आगे, और आगे का ये उनका सोचना है कि उसके थ्रू अगर ये ट्रेड रूट बन जाता है तो इंडिया का जो मेन कंसर्न इस समय है वो ट्रेड का भी है।
जी।
ऑलरेडी हमारी इंडियन मार्केट चाइनीज़ गुड्स से फ्लडेड है और अभी एक एक और इनको अगर रूट मिल जाता है नेपाल के ज़रिए तो ये और भी हमारे लिए काफ़ी मुश्किल पैदा होंगी।
हम्म।
और और इन्होंने और इन, इन्होंने जो एक मैसेज देने की कोशिश की है, आप देखेंगे जो प्राथमिकता रही है हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब की कि उसके अंदर पहले, क्योंकि हमारा जो मेन दुश्मन है वो चाइना है, पाकिस्तान नहीं है।
गोयल साहब, ठीक ठीक। हम्म।
ये शुरू से हम लोग बता रहे हैं, फौज में भी हम बताते रहे हैं। तो उन्होंने उनकी प्रायोरिटीज बिल्कुल ठीक है। सबसे पहले वो भूटान गए, क्यों क्योंकि भूटान भी हमसे ड्रिफ्ट हो रहा था, वहां पर भी चाइनीज चुंबी वैली के थ्रू उनसे एक्सेस मांगना चाहते थे, लिंक करना चाहते हैं बांग्लादेश के साथ में।
हम्म। हम्म। ठीक, हम्म, ठीक, ठीक है। गोयल साहब, ये जो मैसेज देने की बात की जा रही है चीन के साथ, क्या Narendra Modi यही करने गए थे? टारगेट था चीन? हम्म।
देखिए, नेपाल के साथ हमारा भावनात्मक रिश्ता है।
हम्म। हम्म।
दुनिया में अगर सबसे ज़्यादा Hindu समाज की अगर संख्या है तो नेपाल में है।
हम्म।
इक्यासी प्रतिशत वहाँ की आबादी
हम्म।
Hindu है और Bharat के अंदर पूरे विश्व में सबसे ज़्यादा Hindu है।
हम्म। हम्म।
एक बड़े भाई छोटे भाई का रिश्ता है। चाइना की जो विस्तारवादी नीति है और जिस तरीके से हमने उसको देखा है, जो दूसरा पड़ोसी देश जिसको चाइना ने धीरे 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 अपने अंदर ले लिया, चाइना की विस्तारवादी नीति में नेपाल जो है इस समय प्राथमिकता पर था।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमारी सीमाएं तीन तरफ से चाइना से लगती हैं, इसे ने, नेपाल से लगती हैं, जबकि चाइना की सीमा एक तरफ से नेपाल से लगती है।
ठीक है। हम्म। हम्म।
Bharat की एक बहुत बड़ी आवश्यकता है कि अपने इस छोटे भाई को मजबूत किया जाए और मजबूत करने की दृष्टि से, भावात्मक रिश्ता जोड़ने की दृष्टि से, चूंकि हमारी साझा विरासत है।
हम्म। हम्म।
ये बहुत ज़्यादा लंबे समय की बात नहीं है। अठारह सौ चौदह में जो वहाँ महाराजा थे उस समय उन्होंने जो है पृथ्वी सिंह जी, उन्होंने पूरी तरीके से एक अंग्रेजों के समय में छोटे छोटे राज्यों को इकट्ठा किया और बाद में अंग्रेजों से समझौता हुआ, तो ये जो भाग आज नेपाल दिखाई देता है ये भाग उनके हिस्से में आया।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म।
और जब से अब तक वहाँ राजशाही चल रही थी, लेकिन कुछ समय पहले ही राजशाही समाप्त करके जिस तरीके से माओवादी वहाँ हावी हुए और माओवादी होने के साथ साथ वहाँ व्यापार में जिस तरीके से नेपाल में अपना बहुत कुछ कम बनता है, ना के बराबर बनता है, देसी शराब बन सकती है, तो वहाँ के व्यापार का विकास कैसे हो।
हाँ। हम्म। ठीक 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 है। हाँ।
मोदी जी ने एक बहुत बड़ी बात कही है, वो बात कही है कि आप लोग जो है बिजली बनाइए, Bharat को दीजिए।
हम्म हम्म
एक बहुत बड़ी बात कही है कि आप हर्बल दवाइयाँ बनाइए, हम पूरा कोऑपरेट करेंगे।
हम्म
हम चाहते हैं कि वो अपने पैरों पर खड़ा होकर स्वाभिमानी नेपाल, एक ऐसा देश जो हमारे लिए हमेशा हितैषी के रूप में खड़ा हो, बने।
ठीक ठीक है। मनोज जी, ये जो इतनी इंपॉर्टेंस है नेपाल की, लेकिन उसके बावजूद भी सत्रह साल का गैप और अब Narendra Modi का जिस तरीके से वहां पर भाषण हुआ है, उसके बाद क्या लगता है कि वो खाई जो है पाटने में कामयाब हो पाएगा Bharat? और दूसरे साथ ही साथ मैं चीन के परिप्रेक्ष्य में भी आपसे इस जानना चाहता हूं कि नेपाल ने जिस नेपाल में जिस तरीके से चीन ने अपना इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ाया है, उसके बाद Bharat अब क्या लगता है कि उस दौड़ में कहीं ना कहीं पीछे रह गया?
देखिए, Narendra Modi ने जब अपने तमाम विजन और तमाम अपने वादों के जरिए जब सत्ता हासिल की, तो पिछले ढाई महीनों का जो उनके गवर्नेंस का जो ट्रैक रिकॉर्ड है, यदि हम उसको देखते हैं तो मुझे लगता है कि सबसे ज़्यादा फॉरेन फ्रंट पे इस गवर्नमेंट ने जो है प्रोएक्टिव और इनोवेटिव वर्क कर अभी कर रही है और करके दिखाया भी है।
हम्म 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 हम्म
जो मास्टर स्ट्रोक Narendra Modi ने अपने ओथ सेरेमनी में तमाम सार कंट्री के शासनाध्यक्षों को बुला करके किया, वो बाद के भी उनके टाइम में ये लग रहा है कि फॉरेन फ्रंट पे वो बड़े ही अच्छे फैसले ले रहे हैं और बड़ा ही टाइमली जो है वो एक तरह से यात्रा कर रहे हैं।
ठीक। हम्म हम्म हम्म
जैसे कि अभी चर्चा हुई भूटान की यात्रा हुई, वह भी चाइना बॉर्डर से लगा था।
हम्म
सार्क कंट्री की चर्चा हुई जो कि इंटरनेशनल लेवल पे Bharat के प्रभुता को दर्शाता है।
हम्म
फिर अभी अभी जो नेपाल की यात्रा हुई है, मुझे लगता है कि मोदी ने एक तीर से कई निशाने साधने का काम किया है। पहली बात तो ये कि जो पिछली सरकार की जो नीति थी प्रो वेस्ट और पड़ोसी देश जो हमारे छः सात हैं उनकी उपेक्षा करना, ठीक उससे उलट ये सरकार काम कर रही है, जो कि एक बहुत ही बढ़िया कदम है।
हम्म हम्म हम्म
तमाम सार्क कंट्री से पहले अपनी दोस्ती को मजबूत करना, जो हमारा साइनो इंडिया रिलेशन की जो जो उसके रिपरकशंस हैं उसको भी इसमें साधना, और अपने एक रीजनल इकोनॉमिक इंटरेस्ट को बढ़ावा देना, और एक घोषित रूप से नहीं अघोषित रूप से Bharat की बड़े भाई के रूप में जो भूमिका है, जिसके कई मायने हैं, कूटनीतिक मायने हैं, अंतर्राष्ट्रीय मायने हैं, आर्थिक मायने हैं, कई सारे मायने हैं।
हम्म हम्म ठीक।
तो उस हिसाब से नेपाल की यात्रा ने, Narendra Modi की जो यात्रा हुई है वो कई सारे संभावनाओं के द्वार खोले हैं।
हम्म ठीक
मैं एक बात और इंक्लूड करना चाहूँगा, नेपाल की सीमा से जो लगा हुआ हमारा हमारे जो दो सबसे बड़े राज्य हैं बिहार और उत्तर प्रदेश, वहाँ की जो जल की समस्या थी, नदियों में बाढ़ आने की समस्या थी, वह भी नेपाल से जुड़ा हुआ है।
ठीक है ठीक है। हाँ।
पनबिजली के बहुत सारे वहाँ पर पोटेंशियल हैं।
बिल्कुल, ये ये काफी काफी अहम मुद्दे हैं, बिल्कुल देखा जाए तो।
इंडिया नेपाल के साथ टेररिज्म को लेकर के भी बहुत सारे ट्रांजिट पॉइंट थे।
जी बिल्कुल बिल्कुल चीन बिल्कुल चीन के परिप्रेक्ष्य में मैं आपसे पूछूंगा कि जिस तरीके से यात्रा हुई है भूटान की, अगर हम बात करें, इससे पहले प्रधानमंत्री Narendra Modi ने यात्रा की थी और जिस तरीके से इंफ्रास्ट्रक्चर की यहां पर बात की जा रही है, सवाल यह है कि चीन की तरफ से सिर्फ वादे नहीं किए जा रहे हैं, वहां पर तमाम चीजें डिलीवर की गई हैं, लेकिन इंडिया की तरफ से अभी तक वादे हैं। नेपाल इसे कैसे एक्सेप्ट करेगा, चर्चा इस पर हम करेंगे, लेकिन फिलहाल एक ब्रेक ले रहे हैं, तुरंत लौटते हैं।
तो क्या चीन को मैसेज देने में कामयाब Narendra Modi हुए हैं? और जिस तरीके से बात यह चल रही है कि Bharat की तरफ से कुछ वादे किए गए हैं, लेकिन सवाल यह है कि इंडिया अभी प्रोमिसेस कर रहा है, जबकि चाइना जो है अपनी तरफ से उन तमाम प्रोजेक्ट्स के लिए, उस उन इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए डिलीवरी जो है अपनी चालू किए हुए है, लगातार उसके बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स जो हैं नेपाल में चल रहे हैं। तो क्या नेपाल इस स्थिति को एक्सेप्ट कर पाएगा? सवाल यह है। मनोज जी, आपको क्या लगता है कि जो स्थिति फिलहाल की है, क्योंकि हम एक शुरुआत कर रहे हैं, एक, एक तरीके से देखा जाए तो सत्रह साल के टाइम गैप के बाद।
देखिए, कल जो है Narendra Modi का आगाज हुआ है, उन्होंने घोषणाएं की हैं, उसमें एक नया तेवर, एक नया जोश और एक नया रिजल्व दिख रहा है।
हम्म हम्म हम्म
इसलिए ये सवाल मेरे हिसाब से भी बेमानी है। ये बात सही है कि चाइना Bharat की तुलना में काफ़ी ज़्यादा ताकतवर हो गया है और वो इम्पीरियलिस्ट पॉलिसीज को भी जो है वो अपनाता है आर्थिक ताकत के जरिए।
हम्म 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 हम्म
ये सही है कि नेपाल में वो बहुत बड़ा निवेश कर रहा है और हिमालय के एरिया में बहुत सारे इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार कर रहा है, लेकिन हमें यह भी नहीं भूलना चाहिए कि Bharat और नेपाल के बीच जो ताल्लुकात हैं केवल और गिव एंड टेक का ताल्लुकात नहीं है, एक सांस्कृतिक ताल्लुकात है, एक शताब्दियों का ताल्लुकात है।
हम्म हम्म
जब Narendra Modi की भाषा में नेपाल के सांसद जब सुन करके इतने आह्लादित होते हैं, क्या चाइना के किसी प्रीमियर के भाषण पे वो सांसदों की बॉडी लैंग्वेज वो दिख सकती है?
हम्म
नहीं दिख सकती है। तो Bharat और नेपाल के जो रिलेशन है वो रोटी और बेटी का रिलेशन है।
ठीक हम्म
अगर उसमें एक नई गर्मजोशी Narendra Modi ने भरने का काम किया है तो ये राष्ट्रीय गौरव की बात है। देश के लिए न केवल डिप्लोमेटिक फ्रंट पे और इंटरनेशनल फ्रंट पे ये बढ़िया बात है, न केवल एक सार्क के पड़ोसी देश के फ्रंट पे बढ़िया कदम है, बल्कि दोनों देशों से खास करके एनर्जी सिक्योरिटी को लेकर के बहुत बड़ा काम किया जा सकता है, क्योंकि अरुणाचल से लेकर के कश्मीर तक का ये जो पूरा हिमालयन जोन है वो जो है हाइडल पावर की अकूत संभावनाएं हैं और मुझे लगता है उस दिशा में Narendra Modi काम कर रहे हैं।
बिल्कुल। हाँ। हाँ। ठीक है, ठीक, बिल्कुल। ब्रिगेडियर साहब, अगर संबंध हमारे इतने अच्छे हैं इस तरीके से जिस तरीके से यहाँ पर मनोज जी कह रहे हैं, तो क्या अब दबाव जो है चीन की तरफ से नेपाल के अंदर, या जो हस्तक्षेप है, या जो अब चीन का जो द, जो दबदबा है जो नेपाल की तरफ बढ़ रहा है, वो कुछ कम होगा अब?
नहीं, ज़रूरी तौर पर जो अभी इनिशिएटिव लिया है मोदी जी ने, इसके बाद में जो चाइनीज़ का प्रभाव है वो कम होगा। लेकिन चाइनीज़ जो हैं बड़े लॉन्ग टर्म के ऊपर काम करते हैं। उन्होंने देखा होगा कि आपने पिछले सात आठ साल के अंदर नेपाल के जितने भी बड़े बड़े प्रमुख टाउन्स हैं वहाँ पे ट्रेनिंग सेंटर खोल रखे हैं, लैंग्वेज ट्रेनिंग सेंटर खोल रखे हैं और उनकी उस हिसाब से वो लोग कर रहे हैं।
हम्म
और वहाँ के जो लोग हैं नेपाल के, वो देखते हैं कि जो जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हैं जो जो चाइना के अंदर मिलेंगी वो शायद इस साइड में नहीं मिलेंगी। तो हमें इस चीज़ को काउंटर करना पड़ेगा। हमने ये मैसेज तो दिया है, लेकिन अभी ज़रूरत है इसको इम्प्लीमेंट करने के लिए, कुछ दिखाने के लिए। जैसे इन्होंने बोला है कि हम संस्कृति से और रोटी बेटी का रिश्ता है सारा, उससे हम जुड़े हुए हैं और वो लोग चाहेंगे कि हमारे साथ अच्छे रिलेशन हो, लेकिन कुछ एक पिछले एक दो दशक के अंदर जो हमारे रिलेशंस एकदम डिटेरिएट हो गए, मतलब हमने उनकी परवाह नहीं की। और उसके अंदर कई इशू थे, माओवादी बीच में आए, बेसिकली उनका माओवादी ने जो रीपील करने के लिए कोशिश किया पीस एग्रीमेंट, जो फ्रेंडशिप एग्रीमेंट हमारा 1950 का है, उसके अंदर उनको कुछ चीज़ें थी, उनको ये लगा कि हम हमें थोड़ा नीचे दर्शाया गया है। उस मेन मैंने उसको सारा पढ़ा हुआ, उसके अंदर मेन चीज़ है कि बाकी तो ओपन बॉर्डर है, उसके अंदर हर एक चीज़ है कि इधर प्रॉपर्टी खरीद सकता है, उधर खरीद सकता है, इधर का सिटीजनशिप के अलावा सब कुछ वहाँ सहूलियत है।
ठीक।
लेकिन अभी हमारी को ज़रूरत इस समय ज़्यादा अलग है। जितने भी हमारे आतंकवादी हैं वो पाकिस्तान से आईएसआई के थ्रू, वो क्योंकि हमारे यहाँ वीज़ा नहीं है, पासपोर्ट नहीं है, तो वो तो
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल। नेपाल
नेपाल के ज़रिए।
तो तो नेपाल के थ्रू वो आना, हम हम हमारे अभी सुषमा स्वराज जी जब वहाँ गए, उन्होंने एक मुद्दा उठाया उनके साथ में कि कि हमें बॉर्डर का मैनेजमेंट थोड़ा अलग करना पड़ेगा।
नेपाल की भूमियों कहीं ना कहीं मिसयूज की बात है। हाँ। हम्म। ठीक।
अभी जैसे आपको मालूम होगा कि हमारी जो एसएसबी है, सशस्त्र सेवा
हाँ।
सशस्त्र सीमा बल, सीमा बल, हाँ।
सेना जो है सेना बल, जो उसको अभी पहले सिर्फ वो एक इंफॉर्मेशन गैदरिंग जो आईबी की ऑर्गेनाइजेशन थी, अभी उसको शस्त्र देकर उसको तैनात किया गया, उनकी उनके पोस्ट बढ़ाए जा रहे हैं।
हाँ। ठीक।
और हमारी ये उनसे रिक्वेस्ट है इस जो एग्रीमेंट के अंदर, क्योंकि अभी अभी हालात बदली हो चुके हैं और हम चाहते हैं कि इसके ऊपर थोड़ा कंट्रोल किया जाए। तो ये ये चीजें काफी अभी।
ठीक ठीक। पॉलिटिकल विल पर भी कहीं ना कहीं बात आती है गोयल साहब, जिस तरीके से देखा जाए अगर ये गैप जो रहा है इस दौरान अगर चाइना ने एक बेनिफिट लिया है, उसके बाद अब हमारी तरफ से जो इनिशिएटिव शुरू हुए हैं उसके बाद अब क्या देखा जाए, आगे की तस्वीर कैसी होगी?
देखिए कपूर साहब जो बात कह रहे हैं मैं पूरी तरह सहमत हूँ,
हम्म
और मेरा ये मानना है कि पिछले दस वर्षों में जो होना चाहिए था Bharat के व्यापक हितों को देखते हुए वो नहीं हुआ,
हम्म
और वो कुछ भी कारण रहा हो, लेकिन अब हम उस ओर नहीं जाना चाहेंगे, वो इतिहास की बात हो गई। लेकिन आगे की बात है कि मोदी जी ने सही समय पर सही स्टेप लिया। मोदी जी ने वहाँ के लोगों को दिलों से जोड़ा, दिलों के रिश्ते जोड़े हैं। मोदी जी ने जो घोषणाएं की हैं और जिस तरीके से वहाँ दस हजार करोड़ रुपए का एक जो पूरी तरीके से उन्होंने वहाँ के जो नेपाली रुपए का जो एक Bharat की मदद का भी जो है वो दिया है, तो निश्चित रूप से संदेश सार्थक जाएगा।
हम्म।
और यही कारण है कि चाइना ये चिंतित है कि Bharat के कदम अचानक नेपाल की ओर कैसे बढ़ने लगे। लेकिन वो चाइना को समझ लेना चाहिए कि Bharat किसी भी कीमत पर अपने सभी पड़ोसी देशों को अपने साथ रखकर उनके बड़े भाई की तरह उनके लिए उनकी जमीन हड़पने का साधन नहीं है Bharat के दिमाग में, लेकिन वहां का विकास वास्तविक विकास हो, क्योंकि वहां के जो मूल नेपालवासी गोरखा हैं उनको उन्होंने बताया मोदी जी ने कि हमारी रक्षा करते हैं सीमाओं पर, पूरी तरीके से भावनाओं से जोड़ा है।
हम्म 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 बिल्कुल ठीक। हम्म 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 हम्म
और बहुत अधिकांश भाग, दो बटे तीन भाग नेपाल का जो अलग पहले हो गया था 200 साल पहले, वो Bharat के साथ जुड़ा हुआ है।
ठीक। बिल्कुल बिल्कुल। मैं यहाँ पर मनोज जी आपसे ही जानना चाहूंगा कि ये जो एक साथ मिलकर साथ चलने की बात है, नेपाल की तरफ से भी अगर सोचा जाए तो कितनी चुनौती नेपाल के लिए है, क्योंकि दोनों ही देश जो हैं अपनी अपनी अगर स्थितियों की बात की जाए तो नेपाल और Bharat और चाइना दोनों ही काफी ज्यादा मजबूत स्थिति में है, तो क्या नेपाल के लिए कहीं ना कहीं असमंजस की स्थिति नहीं होगी दोनों देशों को एक साथ लेकर चलना?
देखिए, Bharat के साथ जो नेपाल का रिलेशन है वो शताब्दियों पुराना रिलेशन है और वो जो पारगमन की जो संधि है वो बहुत पुराना है।
हम्म हम्म हम्म
नेपाल चाइना के साथ वो एडवांटेज नहीं है, एक तो भौगोलिक एडवांटेज भी नहीं है।
हम्म हम्म
जिस तरीके से हमारी सीमाएं खुली हुई हैं, जो नेपाल का पूरा तराई इलाका हमारे मैदानी इलाके से जुड़ा हुआ है, जैसे इधर के लोगों की उधर जमीनें हैं, उधर के लड़कियों की इधर शादी हुई है, यहाँ के काफ़ी टूरिस्ट वहाँ जाते हैं, नेपाल के सत्तर परसेंट टूरिस्ट भारतीय
हम्म हम्म
एक चीज और कहना चाहूंगा मैं,
होते हैं। तो अगर अगर कोई पॉलिटिकल रिलेशन में अगर कोई स्ट्रेन आया है तो वो दूर हो जाएगा, लेकिन जो ऐतिहासिक संबंध है, जो सांस्कृतिक संबंध है, जो मानवीय संबंध है, जो एक तरह से आबादी का जो एक एक दूसरे से संबंध है, वो नहीं खत्म होने वाला है, वो एक तरह से नए सिरे से रिजुविनेटेड होगा।
हम्म
और जहां तक चाइना का सवाल है तो हो सकता है वो डिप्लोमेटिक चुनौती जरूर है Bharat के लिए भी, नेपाल के लिए भी और चाइना के लिए भी, कि कैसे बैलेंसिंग एक्ट किया जाए।
बिल्कुल। ठीक।
लेकिन मुझे लगता है कि इन कदमों से, Narendra Modi के इन कदमों से, देखिए बजट में जितने सीमावर्ती क्षेत्र हैं वहां के सड़कों को सुधारने के लिए पहली बार बजट आया है, वहां पे इंफ्रास्ट्रक्चर, रेलवे के तमाम जो चीजें जो हैं उसको भी मजबूत करने की बात है।
हम्म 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 हम्म
तो कहीं ना कहीं एक नया पहल हुआ है।
ठीक।
आप देखिए
बिल्कुल शुरुआत हुई है।
युवाओं को
श्रीलंका में Bharat के विदेश के अधिकारियों ने जो है एक दबाव डाला और वहां से पाकिस्तान का वो एजेंट हटाया गया।
बिल्कुल ठीक। ठीक है, ठीक ठीक है।
युवाओं को शिक्षा में सहायता की बात भी मोदी जी ने कही है।
जिस तरीके से इराक से भारतीयों को बुलाया गया, तो कहीं ना कहीं एक प्रोएक्टिव फॉरेन पॉलिसी Bharat की नई सरकार चला रही है।
ठीक है, जो तमाम चीजें उन्होंने कही हैं बिल्कुल वो काबिल तारीफ है और कहा जा सकता है कि एक पॉजिटिव रिस्पांस जो है वो कहीं ना कहीं नेपाल की तरफ से यहां पर जरूर आएगा। लेकिन ब्रिगेडियर साहब, जो एक लगातार कोशिशें हुई हैं Bharat के बीच में भी या नेपाल के बीच में भी, इन सब के बीच में अगर चीन को भी अगर जोड़ा जाए तो उसमें क्या लगता है आपको कि खलबली जो है कहीं ना कहीं चीन के जहन में भी होगी, क्योंकि भूटान की अगर यात्रा की गई थी उसके बाद भी कई तरह की टिप्पणियां आई थी और हाल ही में चीन ने खुद ये स्वीकारा है कि उसने घुसपैठ जो है Bharat के सीमा में की है। तो इन तमाम चीजों को अगर जोड़कर देखा जाए तो क्या निकलकर सामने आता है चीन के परिप्रेक्ष्य में?
जो हमारी पॉलिसी में चेंज आया है अभी प्रोएक्टिव, अभी तक हम सिर्फ रिएक्ट कर रहे थे, जो जो चाइनीज़ करते थे वो अभी अभी हम लोग प्रोएक्टिव हैं।
हम्म। हम्म।
हमने एक बड़ी पोटेंशियल फोर्स रेज की है, सत्रह कोर जो कि माउंटेनस एरियाज़ के लिए है, ऑफेंसिव कोर है, और हम उस जैसे कहते हैं कि power flows out of a barrel of a gun, आप अपनी क्षमता को बढ़ाओगे इन इन इलाकों में।
हम्म। हम्म।
जैसे मनोज जी ने कहा है कि सड़कें जो इंफ्रास्ट्रक्चर है पूरे बॉर्डर के साथ में बढ़ाया जा रहा है, और और उसी तरह से जो जो हम उनको बिल्डअप कर रहे हैं, तो उनका जो प्रभाव है, चाइनीज़ का प्रभाव है, वो वहाँ यहाँ कम होगा।
हम्म। हम्म।
और उनको भी ये अभी एकदम जैसे उन्होंने फ्री हैंड उनको मिला हुआ था, अभी उस पर रिस्ट्रिक्शन आएगी। ये मेन जो प्रॉब्लम ये हुई थी माओवादियों ने जब ये आंदोलन किया हुआ था उसके बाद में, लेकिन आज आप देखेंगे जो बहाल साहब ने भी स्टेटमेंट दी है वो भी मोदी साहब से प्रभावित हैं, मूव्ड हैं, मतलब उन्होंने उन्होंने भी बड़ी एक अच्छी स्टेटमेंट दी है।
हम्म। हम्म।
तो ये जो बहुत चेंज ऑफ हार्ट है, अगर माओइस्ट का भी चेंज ऑफ हार्ट हो जाएगा तो हमारे ये रिश्ते बहुत ही बहुत ही बढ़िया और उच्च कोटि के हो जाएंगे।
ठीक, बिल्कुल बिल्कुल, जो रिश्ते हैं उनमें जरूर मधुरता आएगी। और जिस तरीके से यहाँ पर लगातार जिक्र हो रहा है कि Bharat और नेपाल के जो संबंध हैं सिर्फ पड़ोसी के ही नहीं है, बड़े भाई की तरह, और Bharat और नेपाल जो हैं एक दूसरे से जुड़े रहे हैं।
हमारे
और आगे की जो रणनीति है वो Narendra Modi, मोदी सरकार के ऊपर है, वो किस तरीके से Bharat और नेपाल के रिश्तों को यहाँ पर गढ़ने वाले हैं।
गौतम बुद्ध का ज़िक्र भी आना।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी मेहमानों का हमारे साथ इस चर्चा में जुड़ने के लिए। तो सवाल यही है कि चीन के पास क्या मैसेज गया है, चीन के अंदर अब किस तरीके की प्रतिक्रियाएं इस नेपाल यात्रा के बाद प्रधानमंत्री की आने वाली है। बहरहाल इस पेशकश में हमारी इतना ही, लेकिन आज हमने एक खास मुहिम की शुरू की है जिसमें सुदर्शन न्यूज की तरफ से हमने एक सवाल पूछा है। हमारा सुदर्शन न्यूज का आज का सवाल है जिसमें सवाल यह है कि क्या प्रधानमंत्री Narendra Modi की इस नेपाल यात्रा ये जो हुई है इससे सफल हुई है? सवाल ये सुदर्शन न्यूज का ये सवाल है कि क्या प्रधानमंत्री Narendra Modi की ये नेपाल यात्रा सफल हुई है?
आप अपने जवाब हाँ या ना में भेज सकते हैं। जवाब के लिए आप एसएमएस कर सकते हैं। एसएमएस करने के लिए अपने मैसेज बॉक्स में जाएं, एस यू डी लिखें, फिर स्पेस दें, फिर अगर आपका जवाब हाँ है तो यस लिखें और अगर ना है तो नो लिखें। इस मैसेज को आप शून्य आठ सात पांच शून्य शून्य चार सात आठ पांच पांच पर भेज दें। आप अपने जवाब हमारी website www.sudarshannews.com पर जाकर भी दे सकते हैं। सवाल का जवाब अगले दिन रात 9 बजे के शो में दिखाया जाएगा।
तो आप सभी इस सवाल का जवाब दे सकते हैं जिसका जवाब हम आपको कल यानी कि जो अगले शो में आपको दिखाएंगे किस तरीके की प्रतिक्रियाएं आपकी तरफ से आई हैं। बहरहाल इस पेशकश में इतना ही, बाकी खबरों के लिए देखते रहिए सुदर्शन न्यूज़। जय हिंद।